हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे और आपकी स्टडी बिल्कुल अच्छी चल रही होगी। तो आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे BARC यानी कि भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के 2023 के क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे, जो कि फीटर, Turner, Welder के रहने वाले हैं। और ये सेट 16 रहने वाला है। इसके पहले मैंने 15 सेट दे रखा है, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो जाकर देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में इसका वीडियो आपको मिल जाएगा। और फ्रेंड्स, अगर आपको फ्री pdf चाहिए इस वीडियो का या फिर किसी वीडियो का, तो आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वो वहाँ से जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। और मैं और मैंने एग्ज़ाम ओरिएंटेड वीडियोस बना रखा है जो कि खजाना वीडियो के नाम से है। और यहाँ से पाँच से छः नंबर यानी कम से कम पाँच से छः नंबर तो पक्के आपके यहीं से हंड्रेड परसेंट यहीं से पूछे ही जाएंगे, यानी कि अधिक से अधिक इससे ज़्यादा भी प्रश्न पूछा जा, जा सकता है। इसीलिए इस वाले वीडियो को देखना बिल्कुल भी ना भूलें, ये सभी ट्रेडों के लिए है। ओके फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स अगर आपकी तैयारी पक्की होगी तो आपकी सिलेक्शन भी पक्की होगी। तो आइए अब स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, एसिटिलीन सिलेंडर में निम्न में से किसमें एसिटिलीन डिसॉल्व की जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी यानी कि एसीटोन में। और ये जो प्रश्न जो है वो 2017 में पूछा गया प्रश्न है। अब जो इम्पोर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ से प्रश्न बनते हैं। तो एसिटिलीन सिलेंडर को एसीटोन में डिसॉल्व किया जाता है। अगला है, एसिटिलीन गैस और ऑक्सीजन गैस दोनों पात्र में द्रव के रूप में रहते हैं। अगला है, एसिटिलीन गैस का जो सूत्र होता है वो क्या होता है? तो सी टू एच टू होता है और ऑक्सीजन का ओ टू होता है। अगला है, एसिटिलीन गैस का जो सिलेंडर का जो रंग होता है वो कैसा होता है? तो मैरून होता है। और ये वाला जो पॉइंट है ये भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेकंड, निम्न में से किसका प्रयोग करके गहरे पानी के नीचे कटिंग करते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कि हाइड्रोजन। और ये जो प्रश्न जो है वो 2002 में पूछा गया प्रश्न है। अब जो इम्पोर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो हाइड्रोजन के प्रयोग करके गहरे पानी के नीचे कटिंग करते हैं। अगला है थर्मिट वेल्डिंग के द्वारा रेलवे ट्रैक जो है उसको जोड़ा जाता है और ये वाला जो पॉइंट है ये भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगला है थर्मिट वेल्डिंग एक प्रकार के फ्यूज़न वेल्डिंग है। अगला है थर्मिट वेल्डिंग में ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया होती है। अगला क्वेश्चन है question number third, oxy acetylene cutting process में प्रयोग होने वाले कटिंग नोजल का साइज निम्न में से किस पर निर्भर करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि काटी जाने वाली धातु की थिकनेस पर। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं, यह सभी प्रश्न बनते हैं। तो कटिंग नोजल का साइज काटी जाने वाली धातु के थिकनेस पर निर्भर करता है। गैस कटिंग टॉर्च से धातु की चादर में सुराख करना पियर्सिंग कहलाता है। अगला है गैस वेल्डिंग में आवश्यक ऊष्मा गैस को जलाकर प्राप्त करते हैं। अगला है गैस वेल्डिंग में ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्थ, वेल्डिंग के लिए आर्गन में कितना प्रतिशत तक ऑक्सीजन मिलाई जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि 10 से 20 प्रतिशत मिलाई जाती है। और ये जो प्रश्न जो है वो 2015 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ से प्रश्न बनते हैं। तो वेल्डिंग के लिए 10 से 20 प्रतिशत ऑक्सीजन आर्गन में मिलाई जाती है। अगला है आर्गन जो है वो निष्क्रिय गैस है। अगला है ऑक्सीजन जो है वो सक्रिय गैस है। अगला है वेल्डिंग एक जोड़ने की प्रक्रिया है। अगला क्वेश्चन है question number five, rightward welding को निम्नलिखित में से किस नाम से पुकारा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि बैक हैंड वेल्डिंग के नाम से पुकारा जाता है। और ये जो प्रश्न जो है वो 2009 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो इसमें वेल्डिंग लेफ्ट से राइट होता है। अगला इसे बैक हैंड वेल्डिंग भी कहते हैं। अगला यह तेज गति से होता है। अगला है इसमें फिलर रॉड ब्लो पाइप के पीछे पीछे चलता है। अगला क्वेश्चन है question number six, arc welding में आवश्यक डीसी वोल्टता है।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि 90 से 100 वोल्ट। और ये जो प्रश्न जो है वो 2013 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो आर्क वेल्डिंग में आवश्यक डीसी वोल्टता 90 से 100 वोल्ट है। अगला है, इसमें आर्क की सहायता से ऊष्मा उत्पन्न की जाती है। अगला है, इसमें आर्क की लंबाई जो है वो इलेक्ट्रोड के व्यास के बराबर होती है। अगला है, इलेक्ट्रिक आर्क वेल्डिंग का जो तापमान होता है वो लगभग 3500 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, कार्बोराइजिंग लौह का प्रयोग किसे वेल्ड करने के लिए किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि उपग्रह जैसी कठोर सतह बनाने के लिए। और ये जो प्रश्न जो है वो 2018 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो कार्बोराइजिंग फ्लेम यानी कि लौह से उपग्रह जैसी कठोर सतह बनाने के लिए किया जाता है। अगला है, इसमें एसिटिलीन की मात्रा अधिक होती है। अगला है, जैसे कि ऑक्सीजन और एसिटिलीन दिया गया है, तो ऑक्सीजन की जो मात्रा है वो कम है एसिटिलीन की मात्रा से, यानी कि जो एसिटिलीन है वो अधिक है। अगला है, इसका जो तापमान होता है वो लगभग 3150 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। अगला क्वेश्चन है question number eight, acetylene gas की मात्रा से अधिक मात्रा में ऑक्सीजन मिलाने पर ज्वाला बनती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि ऑक्सीडाइजिंग ज्वाला। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं, और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तीनों पॉइंट्स। तो एसिटिलीन गैस की मात्रा से अधिक मात्रा में ऑक्सीजन होने से क्या होता है? तो ऑक्सीडाइजिंग ज्वाला होगा। अगला है, अगर एसिटिलीन की मात्रा अधिक होगा तो कार्बोराइजिंग ज्वाला होगा। अगला है, ऑक्सीजन और एसिटिलीन समान मात्रा में हो, यानी कि ऑक्सीजन और जो एसिटिलीन हो वो एक ही मात्रा में हो, यानी कि समान मात्रा में हो, तो जो फ्लेम होगा वो कैसा होगा? तो न्यूट्रल फ्लेम होगा। अगला क्वेश्चन है question number nine, electric arc welding की मुख्य विधि कौन सी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि उपरोक्त सभी, यानी कौन कौन सा? तो कार्बन आर्क वेल्डिंग भी, मेटल आर्क वेल्डिंग भी, एटॉमिक हाइड्रोजन भी। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो इलेक्ट्रिक आर्क वेल्डिंग की मुख्य विधि निम्न है, कौन कौन सा है? तो कार्बन आर्क वेल्डिंग है, मेटल आर्क वेल्डिंग है, एटॉमिक हाइड्रोजन भी है, यानी कि तीनों है। अगला क्वेश्चन है question number ten, seam welding है।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि सतत स्थान वेल्डिंग है। कैसा है? तो सतत स्थान वेल्डिंग है। कौन वेल्डिंग? तो सीम वेल्डिंग। और ये जो प्रश्न जो है वो 2014 में पूछा गया प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो सीम वेल्डिंग सतत स्थान वेल्डिंग है। अगला है, सीम वेल्डिंग को रोलर स्पॉट या कंटिन्यूअस स्पॉट वेल्डिंग के नाम से भी जाना जाता है। अगला है, सीम वेल्डिंग एक ऐसा वेल्डिंग है जो हम लोग पेट्रोल टैंक को वेल्डिंग में प्रयोग करते हैं। अगला है, इसका प्रयोग द्रव्य या गैस वाले बर्तनों के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, एल्युमिनियम, पीतल, तांबा और हल्के स्टील से बने काम के टुकड़ों के समूह में एल्युमिनियम को नेत्रहीन कैसे पहचाना जा सकता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि सौर स्वरूप का अवलोकन करना, यानी कि करके। और ये जो प्रश्न जो है वो 2019 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ से भी प्रश्न बनते हैं। तो एल्युमिनियम, पीतल, तांबा और हल्के स्टील से बने काम के टुकड़ों को सौर स्वरूप का अवलोकन करके पहचाना जा सकता है। अगला है, एल्युमिनियम एक हल्का और मुलायम धातु है। अगला है, पीतल के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो तांबा और जिंक का मिश्रण है, यानी कि तांबा और जिंक के मिलने से पीतल का निर्माण होता है। अगला है, स्टील तीन प्रकार के होते हैं, कौन कौन सा? तो पहला होता है लो कार्बन स्टील होता है, दूसरा मीडियम कार्बन स्टील होता है, तीसरा उच्च कार्बन स्टील होता है। अब देख लेते हैं जो लो कार्बन यानी कि निम्न कार्बन जो इस्पात होता है, इसमें कार्बन की मात्रा कितना होता है? तो 0.15 से 0.45% होता है। दूसरा है मीडियम कार्बन स्टील, तो इसमें कार्बन की जो मात्रा होती है वो कितनी होती है? तो 0.45 से 0.8% होती है। अगला है उच्च कार्बन स्टील, तो इसमें कार्बन की जो मात्रा होती है वो 0.8% से 1.5% तक होती है। और ये जो तीनों पॉइंट है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12, सिलिकॉन कार्बाइड की क्या विशेषता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि सख्त एवं भंगुर, यही इसकी विशेषता है। और ये जो प्रश्न जो है वो 2018 में पूछा गया प्रश्न है।
अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं, यहाँ से प्रश्न बनते हैं। तो सिलिकॉन कार्बाइड की विशेषता सख्त और भंगुर है। अगला है लो टेंसाइल स्ट्रेंथ वाली धातु की ग्राइंडिंग के लिए सिलिकॉन एब्रेसिव का प्रयोग किया जाता है। अगला है सिलिकॉन कार्बाइड चक्र ताम्र यानी कि तांबा एवं एल्युमिनियम यह नर्म धातु पर ग्राइंड करने के लिए सर्वोत्तम है। अगला है चट्टानों में ड्रिलिंग करने के लिए हीरा अपघर्षक का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, अयस्क को एक किस्में समाहित करके आसानी से कच्चा लोहा प्राप्त किया जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि ब्लास्ट भट्टी। और ये जो प्रश्न जो है वो 2019 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो ब्लास्ट फार्नेस यानी कि भट्टी से कच्चा लोहा प्राप्त किया जाता है। अगला है लोहे का मुख्य स्रोत लोहे का अयस्क यानी कि ओर होता है। अगला है लौह अयस्क को अधिक कार्बन वाले ईंधन जैसे कोक के साथ प्रगलित करने पर जो जो माध्यमिक उत्पाद बनता है उन्हें कच्चा लोहा यानी कि पिग आयरन कहते हैं। अगला है कि पोला भट्टी यानी कि फर्नेस से कास्ट आयरन तैयार किया जाता है। अगला है जबकि रॉड आयरन जो है वो पुडलिंग जो भट्टी जो होता है उसमें तैयार होता है। अगला है रॉड आयरन सबसे मजबूत माना जाता है और सबसे शुद्ध किस्म का लोहा होता है। कौन सा रॉड आयरन? जिसमें कि लोहा जो होता है वो 99.8 यानी लगभग 99.8 प्रतिशत होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14, किसी धातु को पतले सीट में खींचने के गुण को कहा जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि आघात वर्धनीयता कहा जाता है। और ये जो प्रश्न जो है वो 2019 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो किसी पदार्थ को पतले सीट में खींचने के गुण को आघात वर्धनीयता यानी कि मेलेबिलिटी कहा जाता है या फिर कहा जाता है। अगला है किसी धातु को दबाने पर या संपीड़क बल की स्थिति में विकृत होकर दाब के लंबवत दिशा में फैलाने का जो गुण होता है उसको आघात वर्धनीयता यानी कि मेलेबिलिटी कहा जाता है या फिर कहलाता है। अगला है आघात वर्धनीयता पदार्थ को हथौड़े से पीट कर या बेल कर यानी कि रोलिंग करके आसानी से चपटा किया जा सकता है। अगला है धातुएं प्राय आघात वर्धनीयता है कौन कौन सा? तो जैसे कि सोना हुआ, एल्युमिनियम हुआ, तांबा हुआ, पीतल हुआ, चांदी हुआ, लोहा इत्यादि।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, मिश्र धातु इस्पात के तन्य सामर्थ्य को किसका उपयोग करके सुधारा जा सकता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि निकल का उपयोग करके सुधारा जा सकता है। और ये जो प्रश्न जो है वो 2019 में पूछा गया हुआ प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो मिश्र धातु इस्पात यानी कि स्टील के तन्य शक्ति यानी कि टेंसाइल स्ट्रेंथ निकेल का प्रयोग करके सुधारा जा सकता है। अगला है स्टेनलेस स्टील, इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो यह एक मिश्र इस्पात है जो वायुमंडल तथा कार्बन और अकार्बन अम्लों से खराब नहीं होता है। अगला स्टेनलेस स्टील, तो यह जंग रोधी इस्पात यानी कि स्टील है, यानी कि इसमें जंग जो है वो नहीं लगता है। अगला है स्टेनलेस स्टील में क्रोमियम जो है वो 15 से 20 प्रतिशत और निकेल 8 से 10 प्रतिशत तक होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16, एक बेंच वाइस का बॉक्स नट किससे बना होता है? और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि फास्फोरस कांस्य का बना होता है। और ये जो प्रश्न जो है वो 2019 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो बेंच वाइस का जो बॉक्स जो नट होता है वो फास्फोरस ब्रॉन्ज यानी कि कांसा का बना होता है। अगला है ब्रॉन्ज यानी कि कांसा, तांबा और टिन का मिश्रण है। अगला है किसी भी कार्यशाला में लकड़ी की मेज पर फिट करके उपयोग में लाई जाने वाली जो वाइस जो होता है उसे बेंच वाइस कहा जाता है या फिर कहलाती है। अगला है जब वर्कशॉप में जॉब को बनाना बनाया जाता है तो उसको अच्छी पकड़ की आवश्यकता होती है, क्योंकि हाथ से सावधानी पूर्वक नहीं पकड़ा जा सकता है। अगला है बेंच वाइस का जो साइज होता है इसके जौ यानी कि जबड़े की चौड़ाई से लिया जाता है। अगला है यह जो होता है वो 75 से 150 एम एम तक पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17, हथौड़ा किस सामग्री से बनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि हाई कार्बन स्टील से बनाया जाता है। और ये जो प्रश्न जो है वो 2019 में पूछा गया प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो हथौड़ा यानी कि हैमर हाई कार्बन स्टील द्वारा बनाया जाता है। अगला है हथौड़ा तरह तरह के होते हैं एवं कार्य विशेष के अनुरूप उनकी डिज़ाइन की जाती है। अगला यानी कि जैसा कार्य वैसी डिज़ाइन। अगला है किसी वस्तु पर बलाघात यानी कि इम्पैक्ट या क्षणिक किंतु महान बल लगाने के लिए हथौड़े का प्रयोग किया जाता है। जैसे कि हथौड़ा कौन कौन सा हथौड़ा होता है, तो एक होता है बॉल पेन हैमर होता है, एक क्रॉस पेन हैमर होता है, एक स्लेज हैमर होता है, एक स्ट्रेट पिन हैमर होता है, एक क्ले हैमर होता है, एक मैलेट हैमर होता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18, तांबा और जस्ता के मिश्र धातु को किस रूप में जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी कि पीतल। और ये जो प्रश्न जो है वो 2019 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो तांबा और जस्ता के मिश्रण को पीतल के रूप में जाना जाता है। अगला है, पीतल बनाने में 30% जिंक और 70% कॉपर मिलाया जाता है। अगला है, पीतल का प्रयोग बर्तन बनाने में होता है। अगला है, कांसा यानी कि ब्रॉन्ज, कॉपर और टिन का मिश्रण है। अगला है, इसमें कॉपर जो है वो 90% है और कॉपर को सी यू से लिखते हैं, और एस एन यानी कि टीन जो है वो 10% होता है। अगला है, कांसा का प्रयोग घंटी एवं बर्तन बनाने में होता है। अगला है, टीन की अधिक मात्रा कांसा को श्वेत कांसा कहते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19, स्टील की कठोरता बढ़ जाती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि कार्बन प्रतिशत बढ़ाने से स्टील की जो कठोरता है वो बढ़ जाती है। और ये जो प्रश्न जो है वो 2019 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो स्टील की कठोरता यानी कि हार्डनेस कार्बन प्रतिशत बढ़ाने पर बढ़ जाती है, यानी बढ़ाने से बढ़ जाती है। अगला है, लोहे या स्टील में जितना ज़्यादा कार्बन मिलाते हैं इस्पात यानी कि स्टील उतना ही कठोर बन जाता है। अगला है, कठोरता बढ़ाने के साथ ही उसकी भंगुरता यानी कि ब्रिटलनेस भी बढ़ जाती है। अगला है, ग्यारह सौ उनचास डिग्री सेंटीग्रेड पर लोहे में कार्बन की अधिकतम घुल्यता 2.14% है। अगला है, कम तापमान पर अगर लोहे में ज़्यादा मात्रा में कार्बन हो तो इससे सीमेंटाइट का निर्माण होता है।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, लैपिंग के लिए कौन सी धातु प्रयुक्त नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी कि टंगस्टन। और ये जो प्रश्न जो है वो 2019 में पूछा गया वो प्रश्न है। अब जो इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स हैं उन सभी को डिस्कस कर लेते हैं। तो लैपिंग के लिए टंगस्टन धातु उपयुक्त नहीं है। अगला है, लैपिंग एक मशीनिंग प्रक्रिया है जिसमें दो सतहों को उनके बीच एक अपघर्षक के साथ हाथ से हिलाने या मशीन का उपयोग करके रगड़ा जाता है। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। वीडियो कैसा लगा? अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि कोई भी नोटिफिकेशन हो उसका मैसेज आपके पास सबसे पहले पहुंचे। और फ्रेंड्स अगर आपको फ्री pdf चाहिए, फ्री pdf, तो आप हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहाँ से जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। और अभी तक आप लोगों ने खजाने वाले वीडियो को नहीं देखा है तो जाकर देख सकते हैं, क्योंकि पाँच से छः नंबर तो पक्के ही आपको यहीं से हंड्रेड परसेंट यहीं से पूछे ही जाएंगे। ये कम से कम पाँच से छः प्रश्न और अधिक से अधिक इससे ज़्यादा भी प्रश्न पूछा जा सकता है, इसीलिए इस वाले वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें। एग्जाम से पहले इस वाले वीडियो को ज़रूर से ज़रूर देख लें। Okay friends, thanks for watching.